एक बार गौतम बुद्ध एक शहर में प्रवास कर रहे थे, उनके साथ कुछ शिश्य भी थे, एक दिन उनके शिश्य शहर में घूमने के लिए निकले, वे शहर में घूम ही रहे थे कि तभी शहर के कुछ लोगों ने उन्हें अपशब्द कहे, उनके बुरे शब्दों को शिश्यों को बहुत बुरा लगा और वे वापस लौट गए, बुद्ध ने देखा कि शहर से लौट कर आए उनके सभी शिश्य बहुत क्रोध में दिखाई दे रहे हैं, उन्होंने शिश्यों से पूछा, क्या बात है, आप इतने तनाव में क्यों हैं? तभी एक शिश्य क तुरंत चलना चाहिए, जब हम बाहर शहर में घूमने गए थे, तो यहां के लोगों ने बिना वजह हमें बहुत बुरा भला कहा, जिस जगह हमारा सम्मान नहीं हो, वहां हमें नहीं रहना चाहिए, बुद्ध ने कहा, क्या, किसी और जगह तुम अच्छे व्यभार की हमें तो कुछ ऐसा करना चाहिए, कि जिस स्थान पर भी जाएं, उस स्थान को तब तक नहीं छोड़ें, जब तक अपनी अच्छाईयों से वहां के लोगों को सुधार न दें, हम जिस भी स्थान पर जाएं, वहां के लोगों का कुछ न कुछ भला करके ही वापस लॉटें बुद्ध ने कहा, जिस प्रकार युद्ध में बढ़ता हुआ हाथी चारों तरफ के तीर सहते हुए भी आगे बढ़ता जाता है, ठीक उसी तरह उत्तम व्यक्ति भी दूसरों के अपशब्दों को सहते हुए अच्छे कार्य करता रहता है, खुद को वश में करने वाले प्र जानकारी अच्छी लगी हो, तो नीचे दिये गए कमेंट बॉक्स में लिख कर हमें बताए, और साथ ही साथ यदि अभी तक चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है, तो चैनल को सस्क्राइब करके वेल को भी दबा दें, ताकि आगे आने वाली वीडियो की जानकारी आपको मि आपको मिलती रहे.